हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। और आज का वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ सलाला में जहाँ पर कोकोनट मार्केट लगती है वो। और हमारे साथ है किशन भाई और दो दोस्त। और उस जगह का नाम क्या है? साफा, हाफा, हाँ हाफा नाम है उसका, नाम है हाफा।
हाफा हाफा।
और पूरी कोकोनट मार्केट है जहाँ पर कई सारे फ्रूट्स वगैरह सब कुछ मिलता है और उसके पास ही बिल्कुल बीच है। तो वो सब कुछ आज के वीडियो में।
तो ये है यहाँ की सलाला की लोकल मार्केट, जहाँ से आप शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। तो चलिए आपको साथ ही साथ ये पूरी मार्केट भी दिखा देते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी हम उस रोड पर है जहाँ पर सुल्तान का पैलेस है। ओमान का जो सुल्तान है उसका पैलेस सामने है, वो सामने उसका गेट है। चलिए आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाते हैं। और इस तरफ दोनों तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर्ट है। ये पुराना फोर्ट तो नहीं है, पूरा न्यू बनाया हुआ है। और सामने जो गेट है वहाँ पर सुल्तान का पैलेस है, पूरा ओल्ड पैलेस है सलाला में। यहाँ पर टूरिस्ट को अलाउड नहीं है अंदर, तो आपको थोड़ा बाहर से ही दिखा देते हैं।
और ये है यहाँ का एंट्रेंस पैलेस में जाने का, लेकिन टूरिस्ट को अलाउड नहीं है अंदर। और उसके आसपास पूरा बहुत ही खूबसूरत गार्डन है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर कोकोनट के ट्री लगे हुए हैं। ये यहाँ पैलेस का एक दूसरा गेट है इस तरफ, यानी कि आपको जो मैंने दिखाया यहाँ तक ही आप अंदर आ सकते हैं, अंदर अलाउड नहीं है जाने का। और अभी आगे हम जा रहे हैं और यहाँ का हाफा का ओल्ड मार्केट आएगा। ये एरिया पूरा हाफा मार्केट है, आपको अभी दिखाने वाले हैं हम। तो ये है हाफा मार्केट इस तरफ। अभी मैंने आपको दिखाया वहाँ पर इस तरफ है सुल्तान का पैलेस है और इसके बिल्कुल बगल में ही यहाँ पर हाफा मार्केट है। तो चलिए आपको थोड़ी सी अंदर से हाफा मार्केट दिखाते हैं। और ये हाफा मार्केट के बिल्कुल पीछे ही हाफा बीच है, हाफा बीच ना। और वहाँ पर एक न्यू मार्केट भी अभी कंस्ट्रक्शन चालू है वहाँ का। और चलिए आपको हाफा मार्केट दिखाते हैं। उसके पीछे ही बिल्कुल बीच है, हाफा बीच।
आप देख सकते हैं यहाँ पर भी कैसी फैसिलिटी दी है। पूरा मार्केट में ऐसे फैन लगे हुए हैं और सामने की ओर पूरा बीच है। आपको बीच का व्यू दिखाता है अभी। और यहाँ पर एक छोटी सी मार्केट है, इस तरफ भी मार्केट है और सामने देखोगे तो पूरा हाफा बीच आ जाएगा। तो सामने बीच है, white sand beach है और पूरा ब्लू वाटर है और यहाँ की रेत पूरी वाइट है। तो यहाँ से भी आप जा सकते हैं, लेकिन यहाँ से पूरा चल के जाना पड़ेगा। लेकिन हम लोग आपको अभी हम जा रहे हैं कार से, तो पूरा नज़दीक से अभी वहाँ पर जाने का रास्ता है। और ये एक छोटा सा ग्लास है, पूरा
दो रियाल
पैटर्न किया हुआ है।
चार सौ दो रियाल चार सौ।
क्या है इसका प्राइस, क्या है? तो ये दो रियाल का ये पूरा ऐसा ग्लास है छोटा सा, यानी कि इंडियन करेंसी में देखें तो चार सौ रुपये के करीब। Thank you. तो ये है थोड़ी छोटी सी मार्केट है, बीच के करीब ही है, यहाँ पर भी आप घूम सकते हैं।
और फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं, इसे बोलते हैं लोबान। जैसे हम धूप करते हैं घर में, धूप धूप अगरबत्ती करते हैं, उसी तरह का ये जलता, इसको जला के पूरा आप अपने रूम में बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुगंधित धूप लगा सकते हैं। तो ये पूरा इधर मार्केट है इसका, और इसके ये अलग फ्लेवर है, ये अलग फ्लेवर है, पूरा अलग अलग तरह का फ्लेवर होता है। आई अच्छा। और ये भी वही लुबान, लुबान, ये लुबान है, सभी अलग अलग फ्लेवर है इसके। तो ये थी यहाँ पर छोटी सी मार्केट। अभी हम चलते हैं बीच की ओर। चलिए आपको बीच दिखाते हैं यहाँ का। अभी चलते हैं हम लोग बीच की ओर। ये बीच का नाम है साफा, साफा बीच, Safa sorry Haffa beach. इसके पहले मैंने आपको दिखाया सुल्तान का पैलेस, वो इस तरफ है। ये पूरा कंपाउंड ये पैलेस का ही है और इसके पैलेस के बगल में ही बीच है, हाफा बीच। और लगभग हम बीच के पास पहुंच ही चुके हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम पहुंच चुके हैं हाफा बीच। ये है हाफा बीच, आपको दिखाता हूँ वहाँ जाके। तो फ्रेंड्स उस तरफ है वो है पैलेस, जो मैंने आपको दिखाया सुल्तान का पैलेस है। और पैलेस के बिल्कुल पीछे ही यहाँ पर बीच है, हाफा बीच। और वहाँ पर सामने haffa market है जो मैंने आपको दिखाई। और ये पैलेस जहाँ पर ख़त्म होता है वहाँ पर ये पूरी बाउंड्री बनाई गई है, जैसे कि ऐसा लगे कि ये पूरा इस तरफ का कुछ प्राइवेट बीच जैसा बनाया गया है। और यहाँ पर पब्लिक को अलाउड है, लेकिन इसके उस तरफ पब्लिक को अलाउड नहीं है। तो ऐसा कुछ यहाँ का बीच है सलाला का हाफा बीच। और यहाँ पर कोकोनट ट्री भी लगे हुए हैं।
तो ये कुछ ऐसा पूरा बीच है, आपको दिखाया। ज़्यादा कुछ यहाँ पर करने को नहीं है, बीच है यहाँ पर घूमने के लिए। यहाँ पर कुछ एक्टिविटी वगैरह कुछ दिखाई नहीं दे रही है। तो फिलहाल ये पूरा आपको बीच दिखाया। और पूरी रेत यहाँ पर वाइट है, white sand beach कहते हैं जैसे, उस प्रकार का है। चलिए अभी चलते हैं एक आगे दूसरी लोकेशन पर। तो ये था हाफा बीच और चलिए अभी चलते हैं दूसरी लोकेशन पर, आपको दिखाएं पूरा हाफा बीच। यहाँ पर यहाँ पर ज़्यादा एक्टिविटी करने को कुछ है नहीं, लेकिन आप यहाँ पर आके घूम सकते हैं, ऐसा कुछ पूरा बीच है। चलिए अभी चलते हैं आगे। और आप देख सकते हैं कि पूरा यहाँ पर जो सैंड है वो पूरा वाइट है और इस तरफ पूरा ब्लू वाटर बीच, बहुत ही खूबसूरत बीच है। और इस तरफ आप देख सकते हैं ये पूरा सलाला का सभी ओल्ड यहाँ पर मकान बने हुए हैं, लेकिन अभी इसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं थोड़ी थोड़ी देर में और यहाँ पर पूरा डेवलप होने वाला है, ऐसा लग रहा है पूरा। तो अभी हम जो ये पूरा बीच की ओर चल रहे हैं, यहाँ पर भी एक समय में पूरे पुराने मकान वगैरह थे, यहाँ पर घर वगैरह बने हुए थे, लेकिन अभी धीरे धीरे यहाँ पर डेवलप हो रहा है। इसीलिए यहाँ पर जो आप देख सकते हैं ये पूरा यहाँ पर से तो पूरा मकान तोड़ दिए गए हैं। अभी धीरे धीरे उस तरफ भी ऐसा रिनोवेशन जैसा काम कुछ चल रहा है, यानी कि ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में ये पूरा बीच बहुत ही डेवलप होने वाला है। यहाँ पर एक्टिविटी वगैरह भी शुरू होने वाली है, ऐसा कुछ प्लानिंग हो सकता है, मुझे ज़्यादा पता नहीं है। लेकिन जैसे भी किशन भाई ने बोला कि यहाँ पर वो ग्यारह साल से इधर है, तो उसको ये सब कुछ मालूम है कि वो जब आए थे तब ये बीच के किनारे बिल्कुल पुराने घर वगैरह बने हुए थे, लेकिन अभी सब डिस्ट्रॉय हो चुके हैं।
तो ऐसा कुछ यहाँ का पहले यहाँ पर एरिया था।
तो शायद उस समय इस प्रकार के मकान यहाँ पर बने हुए होंगे, लेकिन अभी ये दो तीन मकान ही इधर देखने को मिलते हैं।
और इस बीच को कोकोनट बीच भी कहा जाता है। हमने गूगल में देखा तो इस बीच का नाम कोकोनट बीच कोकोनट बीच दिखा रहा है, लेकिन इसका नाम है हाफा बीच। बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर पूरा कोकोनट ट्री लगे हुए हैं और व्यू बहुत ही खूबसूरत आ रहा है। और इस तरफ बीच। और फ्रेंड्स, अगर आप सलाला में घूमते हैं तो आपको कई जगह ऐसे रोड मिलेंगे जहाँ पर आपको ऐसा लगेगा कि आप या तो केरला में घूमते हैं या फिर गोवा में। दोनों तरफ कोकोनट ट्री लगे हुए हैं। तो कुछ रोड तो इतनी खूबसूरत है कि बात ही मत पूछो, आपको भी मैं दिखाता हूँ। मस्कत में आपको ऐसे बहुत कम दिखेंगे कोकोनट ट्री, लेकिन सलाला में यहाँ पर बहुत सारे कोकोनट ट्री और खजूर के ट्री मिल जाते हैं आपको। तो फ्रेंड्स, अभी देख रहे हो हमारे इस तरफ पूरी मार्केट है, कोकोनट मार्केट। यहाँ पर आप नारियल पानी पी सकते हैं और यहाँ पर कई सारे अलग अलग फ्रूट भी मिलते हैं। बहुत ही बड़ी मार्केट है। अभी मैं आपको वहाँ पर जाके दिखाते हैं और हम वहाँ पर नारियल पानी भी पियेंगे। तो यहाँ का नारियल पानी का टेस्ट कैसा होता है, हमारे इंडियन जैसा होता है कि नहीं है, वो मैं आपको वहाँ जाके बताऊँगा टेस्ट करके। और एक नारियल कितने का मिलता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों तरफ ऐसे मार्केट लगी हुई है वेजिटेबल फ्रूट की।